नमस्कार, कक्षा दस एक्सरसाइज 4.3 का प्रश्न नंबर चार हम करने जा रहे हैं। तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु वर्षों में का व्युत्क्रम व्युत्क्रम का मतलब होता है बेटा उल्टा, और अब से पाँच वर्ष पश्चात आयु के व्युत्क्रम का योग एक बटा तीन। अब इसको ध्यान से समझिएगा। रहमान एक लड़का है, उसकी आयु जो तीन साल पहले थी उसका उल्टा और जो पाँच साल बाद होगी उसका उल्टा, दोनों का योग एक बटा तीन है। तो पहले हम मानते हैं कि उसकी आज की आयु कितनी है। मान लो रहमान की वर्तमान आयु बराबर है एक्स वर्ष। तो देखो बेटा, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन के हिसाब से क्या है, तीन साल पहले उसकी उम्र कितनी होगी? यदि आज x है तो तीन साल पहले होगी x में से तीन साल घटा दो। जैसे आज कोई दस साल का है, तीन साल पहले कितने का होगा, दस माइनस तीन। आज कोई पंद्रह साल का है तो तीन साल पहले कितने साल का होगा, पंद्रह माइनस तीन। इसी प्रकार से यदि आज वह x वर्ष का है तो तीन साल पहले कितने वर्ष का होगा, x minus तीन वर्ष का होगा। इसका व्युत्क्रम x minus तीन का व्युत्क्रम होता है एक बटा x minus तीन। पाँच का व्युत्क्रम होगा एक बटा पाँच, आठ का व्युत्क्रम होगा एक बटा आठ। ऐसे ही आज उसकी उम्र है x, तीन साल पहले होगी x minus तीन और इसका व्युत्क्रम होगा एक बटा x minus तीन। इसी प्रकार से पाँच साल पश्चात, पश्चात मतलब बाद में, आ, अब से पाँच वर्ष पश्चात, अब से पाँच साल बाद, आज उसकी उम्र है x, पाँच साल बाद उसकी उम्र में पाँच प्लस हो जाएगा। जैसे आज वो दस साल का है, पाँच साल बाद होगा पंद्रह साल का, यानी दस प्लस पाँच। तो ऐसे यदि आज x साल का है तो पाँच साल बाद होगा x plus पाँच, तो इसका व्युत्क्रम कितना हो जाएगा, एक बटा एक्स प्लस पाँच। ठीक है बच्चों, और इन दोनों का योग देखो, तीन वर्ष पश्चात पूर्व रहमान की आयु का व्युत्क्रम और अब से पांच वर्ष पश्चात आयु के व्युत्क्रम का योग, योग यानी इन दोनों को प्लस कर देते हैं। यह योग किसके बराबर है, एक बटा तीन के। तो आइए अब हम इसे हल करते हैं। हमने पहले भी पिछले क्वेश्चन में भी ऐसा ही एक भाग हल किया था। हम क्या करेंगे, इसको और इसको, इन दोनों हरों को गुना कर देंगे। देखिए x minus तीन गुना x plus पाँच, इस लघुत्तम, ये दोनों को गुना करके आ गया लघुत्तम, इस लघुत्तम को नीचे वाले से भाग कर दो तो x minus तीन से x minus तीन भाग करने पे कट जाएगा, बाकी बच जाएगा x plus पाँच। ये x plus पाँच ऊपर एक से गुना होगा तो हमारे पास बन जाएगा x plus पाँच, बीच में है प्लस का निशान।
इसी प्रकार से ये लघुत्तम अब इसके साथ भाग होगा। जब ये भाग होगा तो देखो यहाँ है x plus पाँच, एक्स प्लस पाँच, एक्स प्लस पाँच से एक्स प्लस पाँच भाग करने पे कट जाएगा, बाकी बच जाएगा एक्स माइनस तीन। ये x माइनस तीन ऊपर एक से गुना होकर बन जाएगा x माइनस तीन बराबर है एक बटा तीन के। इसे हल करते देखिए x प्लस एक्स होगा टू एक्स प्लस पाँच माइनस तीन हो जाएगा टू, साइन बड़ी रकम का, और नीचे ये दो ब्रैकेट्स आपस में गुना होंगी, x पहले इन दोनों से गुना होगा, x x से गुना होकर बन गया एक्स स्क्वायर प्लस x गुना पाँच हो गया प्लस पाँच एक्स। इसी प्रकार से माइनस तीन एक्स से, अब ये माइनस तीन इन दोनों से गुना होगा, माइनस तीन जब x से गुना होगा तो बन जाएगा माइनस तीन एक्स, और माइनस तीन जब पाँच से गुना होगा तो माइनस तीन गुना पाँच हो जाएगा माइनस पंद्रह बराबर एक बटा तीन। अब आगे देखते हैं, टू एक्स प्लस टू बटा ये है एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स माइनस तीन एक्स हो गया प्लस दो एक्स माइनस पंद्रह बराबर एक बटा तीन। अब हम क्या करेंगे बच्चों, इनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। अब हम इनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। वन जब x square plus two x minus पंद्रह से गुना होगा तो ये बन जाएगा x square plus two x minus पंद्रह बराबर तीन इन दोनों से गुना हो जाएगा, तीन गुना दो एक्स हो गया छः एक्स प्लस दो गुना तीन हो गया प्लस छः। अगले स्टेप में ये दोनों रकमें भी बराबर से इधर आ जाएंगी, तो देखो एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स माइनस पंद्रह, छः एक्स बराबर से आगे प्लस का है, जब ये इधर आएगा तो इसका साइन चेंज होके बन जाएगा माइनस छः एक्स, ये बराबर से आगे है प्लस छः, जब ये इधर आएगा तो इसका भी साइन चेंज हो जाएगा माइनस छः बराबर ज़ीरो। अब देखिए x square plus two x minus छः एक्स, ये बन जाएगा माइनस चार एक्स प्लस माइनस माइनस छः में से दो गया चार, साइन बड़ी रकम का माइनस। ऐसे ही माइनस पंद्रह माइनस छः माइनस माइनस प्लस, तो ये बन जाएगा ज़ीरो। ये हमारे पास एक समीकरण आ गई है, द्विघात समीकरण आ गई है। हमें, हम इसे द्विघात सूत्र के हिसाब से हल करेंगे। तो मैं यहां लिखूंगा द्विघात सूत्र के अनुसार, और हमें पता है द्विघात सूत्र के हिसाब से x किसके बराबर होता है, minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a के। तो इसे देखिए हल करके देखते हैं हम, बराबर माइनस इसे हम a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो के साथ कंपेयर करेंगे तो a आ जाएगा वन, बी आ जाएगा माइनस चार और c आ जाएगा माइनस इक्कीस। इन वैल्यूज़ को हम यहाँ पुट करते हैं। देखिए माइनस का निशान तो माइनस, आगे है b, b कितना है माइनस चार, तो ये दो निशान इकट्ठे ना हो इसलिए ब्रैकेट, आगे है plus minus under root b square, b square यानी माइनस चार का square minus four into a, a कितना है वन इंटू सी, सी कितना है माइनस इक्कीस upon two a, two into a है वन। इसे हम हल करते हैं बच्चों, इसे हल करना है यहाँ पे माइनस इंटू माइनस प्लस, तो ये हो गया प्लस चार, प्लस माइनस तो प्लस माइनस रूट, माइनस का स्क्वायर प्लस, आपको दिख रहा है, मैं थोड़ा सा इसको जूम कर रहा हूं ताकि आपको क्लियर दिखाई दे जाए। देखिए माइनस का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर होता है सोलह, आगे है माइनस इंटू माइनस प्लस चार गुना इक्कीस, इक्कीस चौके होता है चौरासी, इक्कीस चौके चौरासी। ठीक है बच्चों, बटा नीचे कितना है दो, इसे हम आगे हल करते हैं, ये रूट यहीं तक रह गया बराबर, आगे आ गया चार प्लस माइनस सोलह में चौरासी प्लस कर दिया तो ये आ गया सौ बटा नीचे है दो, आगे चार प्लस माइनस सौ का रूट होता है बच्चों दस बटा दो, तो x हमारे पास आ गया चार प्लस माइनस दस बटा रूट दो। ये मैंने थोड़ी सी जगह की कमी थी इसीलिए इसके बाद, इसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये किया है। अब क्या करेंगे देखिए, यहाँ पर प्लस और माइनस दो निशान है तो एक बार प्लस लेंगे एक बार माइनस लेंगे। देखिए मैं कलर चेंज कर रहा हूँ ताकि आपको पता लगे कि ये अलग है। x बराबर चार, एक बार लिया है दस प्लस का निशान और इसी प्रकार से एक बार लिया है माइनस का निशान, तो ये आ गया x बराबर दस प्लस चार चौदह बटा दो। यहाँ आ गया x बराबर दस प्लस प्लस माइनस माइनस दस में से चार निकाले छः, सात में साइन बड़ी रकम का माइनस बटा दो। यहाँ से चौदह को दो से भाग करके आ गया सात, यहाँ से माइनस छः को दो से भाग करके आ गया माइनस तीन। अब देखो x क्या था, x था रहमान की वर्तमान आयु। तो बच्चों किसी की भी आयु क्या माइनस में हो सकती है? हमारे पास x की दो वैल्यू आई है, एक आई है सात और एक आई है माइनस तीन, है ना। तो दोनों में से कोई एक वैल्यू ठीक होगी। तो बताओ क्या किसी की वैल्यू माइनस तीन हो सकती है? माइनस में तो उम्र नहीं ना हो सकती, है ना। इसका मतलब माइनस वाले निशान को हम छोड़ देंगे। इसका मतलब यह है कि हमारे पास x का मान आ गया है सात। ठीक है, इसका अर्थ यह है रहमान की वर्तमान आयु हमें प्राप्त हो गई है एक्स वर्ष, और एक्स किसके बराबर है? सात वर्ष के। तो यही हमें इस प्रश्न में निकालना था, रहमान की वर्तमान आयु ज्ञात करो, ये हमने निकाल दी है। ठीक है बच्चों, आशा करता हूँ ये प्रश्न आपको समझ आया होगा। यदि किसी भी स्टेप पर आपको कोई परेशानी हो, समझ ना आए, तो आप वीडियो को दोबारा पीछे जाके देखिए, ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। धन्यवाद।